Hello student, this is Dr. Radhika and we were studying genetics. और जेनेटिक्स में हम स्पेसिफिकली पढ़ रहे थे मेंडेलियन जेनेटिक्स। मेंडेलियन जेनेटिक्स पढ़ने के बाद में हमें आज एक छोटा सा टॉपिक कवर करना है, वो है chromosomal Theory of inheritance. एक जल्दी से क्विक व्यू लेते हैं जिसमें हमने ये पढ़ा था कि किस तरीके से जेनेटिक्स की हिस्ट्री स्टार्ट हुई थी, जिसमें मेन कंट्रीब्यूशन मेंडल का था। मेंडल ने उसमें ये बताया था कि किस तरीके से कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स जो हैं वो पेरेंट से जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होते हैं, ठीक है। और उसी को व्यू को दे, देखते हुए उन्होंने कई एक्सपेरिमेंट फॉलो किए थे। हमने अपने लास्ट वीडियोस में उन एक्सपेरिमेंट्स को डिटेल में पढ़ा था और उसके जो कंक्लूजन निकले थे उन कंक्लूजन से उन्होंने जो लॉज दिए थे उन लॉज के बारे में भी हमने पढ़ा था। बट उन लॉज को क्या पोस्ट मेंडेलियन जेनेटिक्स में साइंटिस्ट ने एक्सेप्ट किया था? किन लॉज को उन्होंने एक्सेप्ट किया था, किन लॉज को उन्होंने छोड़ दिया था, वो भी हम डिस्कस कर चुके हैं। अब पोस्ट मेंडेलियन जेनेटिक्स में यहाँ पे हम देखते हैं कि किस तरीके से डिफरेंट साइंटिस्ट ने अपनी अलग-अलग थ्योरीज, अपने अलग-अलग प्रिंसिपल जेनेटिक्स में दिए, जिसमें एक है chromosomal Theory of inheritance. यहाँ पे आप देखते हैं कि किस तरीके से chromosome generation to generation inherit करते हैं। अगर हम इन दोनों की बात करें कि मेंडल ने ये कहा कि कोई भी फैक्टर या आप कह सकते हैं कि कोई भी कैरेक्टर जो है जनरेशन यानी कि पेरेंट से अपने ऑफस्प्रिंग्स में ट्रांसफ़र होता है। इसका मतलब ये है कि किस तरीके से यहाँ पे जनरेशन टू जनरेशन जो है कैरेक्टर्स ट्रांसफ़र होते हैं। ओके, ये मेंडल ने कहा था। मेंडल ने इतना कहा, पर मेंडल के बाद में जिन साइंटिस्ट ने यहाँ पे बाद में जो स्टडी की उनका कहना ये था कि सिर्फ फैक्टर या कोई कैरेक्टर पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में नहीं ट्रांसफ़र होता है, बल्कि उन्होंने कंपैरिजन किया कि क्रोमोसोम्स जो हैं वो जो हैं ट्रांसफ़र होते हैं जनरेशन टू जनरेशन, मतलब पेरेंट से ऑफस्प्रिंग्स तक क्रोमोसोम जाते हैं। इनका सिर्फ कहना था कैरेक्टर्स। जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो मेंडल कहते हैं जैसे कि एक डा-, अ, टॉल का एक, अ, आप कैरेक्टर हाइट का गले तो टॉल का एक एलील है और एक ड्वार्फ के लिए है, ठीक है ना। तो उन्होंने कहा ये ट्रेट्स ट्रांसफ़र हो रहे हैं, ठीक है, या तो टॉल का या डार्फ का, ये जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र हो रहा है। बट यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि क्रोमोसोम्स जो हैं वो जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र हो रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया है, कंपैरिजन करके देखा। क्या कंपैरिजन करके देखा, ये कंपैरिजन करके देखा कि देखते हैं कि किस तरीके से फैक्टर जैसे ट्रांसफ़र हो रहे थे जनरेशन टू जनरेशन, क्या क्रोमोसोम्स भी ऐसे ही जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो साइंटिस्ट, एक थे Walter Sutton and Theodor Boveri, इन्होंने सेपरेटली इस पे काम किया कि chromosome generation to generation transfer होते हैं लाइक मेंडेलियन फैक्टर्स और नॉट. अराउंड 1902 या 3 के आसपास इन्होंने एक सेपरेट इन्होंने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए थे, बट पीरियड ऑफ स्टडी और experiment was more और लेस क्वाइट सिमिलर, ठीक है। तो इन दोनों ने जो ये थ्योरी अलग-अलग बायोलॉजिकल सिस्टम्स में इन्होंने ये स्टडी की थी, ठीक है, इंडिपेंडेंट स्टडी थी, अलग-अलग कर रहे थे, सेपरेटली कर रहे थे, पर दोनों की स्टडी से एक ही चीज़ ये पता चली कि क्रोमोसोम जो हैं जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होते हैं, जैसा कि मेंडल कहते थे कि वो जो फैक्टर्स हैं वो जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होते हैं। इस थ्योरी का, क्योंकि इन दोनों ने इंडिपेंडेंटली इसी पे ही काम किया था एक ही समय पे, तो इस थ्योरी का नाम दिया गया सटन एंड बोवरी थ्योरी। अब इस थ्योरी में क्या-क्या ऑब्जर्वेशन इन्होंने देखे, तो इस ऑब्जर्वेशन के टाइम पे उन्होंने ये देखा, जैसे कि सबसे पहले इन्होंने मेंडेलियन फैक्टर्स को और क्रोमोसोमल बिहेवियर ऑफ इनहेरिटेंस उन्होंने चेक किया कि ये दोनों एक ही साथ में इनहेरिट होते हैं, कैसे इनहेरिट होते हैं। तो मेंडेलियन फैक्टर्स की बात करें और क्रोमोसोमल बिहेवियर ऑफ इनहेरिटेंस की बात करते हैं, ठीक है। तो इनका कहना ये था कि genes are located at specific locus of the chromosome, यानी कि क्रोमोसोम के किसी एक स्पेसिफिक पॉइंट पे जीन्स जो हैं वो लगे हुए होते हैं, ठीक है, या फैक्टर्स किसी एक स्पेसिफिक जगह पे लोकस पे लगे हुए होते हैं। दूसरी चीज़ उन्होंने ये देखा कि क्रोमोसोम्स जो हैं वो हमेशा पेयर्स में होते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम, एक मैटरनल से होगा और एक पैटर्नल से होगा, ठीक है, जस्ट लाइक मेंडेलियन फैक्टर्स। जब मेंडेलियन फैक्टर्स की बात करते हैं तब हम क्या देखते हैं, जैसे कि अगर ये क्रोमोसोम के बारे में कह रहे हैं तो मेंडेलियन फैक्टर्स में वो एक अगर कैपिटल टी है, दूसरा स्मॉल टी है, वो इन फैक्टर की बात कर रहे हैं, तो ये भी हमेशा आपको ऐसे ही पेयर में नज़र आ रहे हैं, जस्ट लाइक होमोलोगस क्रोमोसोम। तो ये एक सिमिलैरिटी थी कि जैसे मेंडल कह रहे थे कि उनके फैक्टर्स जो हैं वो पेयर्स में हैं, वैसे ही क्रोमोसोम्स भी हैं, वो भी पेयर्स में हैं। ठीक, अब अगर इसमें कोई जीन है, ठीक है, तो ये दोनों एक साथ हैं और इनहेरिट एक ही साथ करेंगे, वो आगे हम देखते हैं कैसे कि both the chromosomes and Mendel's factors are inherited from parents to offspring, यानी कि ये दोनों ही मेंडेलियन फैक्टर भी एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र होते हैं। ठीक है, अगर यहाँ हमने पहले मोनोहाइब्रिड और डाईहाइब्रिड क्रॉस जो मेंडेलियन जेनेटिक्स के हमने किए थे, उसमें F one generation, F two generation हमने देखा था कि किस तरीके से फैक्टर्स जो हैं वो ट्रांसफ़र हो रहे हैं। यहाँ पे इसी तरीके से जब आप मियोसिस पढ़ते हैं तो उसमें आप देखते हैं कि किस तरीके से क्रोमोसोम्स जो हैं दूसरे डॉटर सेल्स में वो ट्रांसफ़र होते हैं। ठीक है, तो दोनों में ये सिमिलैरिटी रही। उसके बाद में chromosome are the one which segregate during the gamete formation. अब इसको देखने के लिए आप यहाँ पे देखते हैं, इस बात के लिए आप यहाँ पे देखेंगे कि क्रोमोसोम जो हैं वो सेग्रीगेट करते हैं ड्यूरिंग गैमीट फॉर्मेशन। ठीक है, ये हमने देख रखा है, जैसे कि ये हो गए क्रोमोसोम, ठीक है, होमोलोगस पेयर है, एक मदर से है, this one is from mother and this one is from father. Homologous chromosome same locus में इन्होंने एलील्स जो हैं, जीन्स के एलील्स जो हैं, अल्टरनेटिव एलील्स जो हैं वो कैरी कर रखे हैं, कैपिटल टी और स्मॉल टी। उसके बाद में आप जैसे कि मियोसिस में देखते हैं कि आप जब, अ, सेल डिवाइड कर रहा होता है तो यहाँ पे पहले यहाँ पे क्रोमोसोम जो हैं रेप्लिकेट किए हुए हैं, तो यहाँ पे रेप्लिकेटेड आपको क्रोमोसोम नज़र आ रहे हैं। उसके बाद में आपने देखा कि मियोसिस फर्स्ट में यहाँ पे होमोलोगस क्रोमोसोम जो हैं ये सेपरेट हो गए हैं, सेग्रीगेट कर हो गए हैं। ठीक है, तो गैमीट फॉर्मेशन के टाइम पे क्रोमोसोम जो हैं वो सेग्रीगेट कर जाते हैं, जैसे कि आप यहाँ मेंडेलियन में देख रहे हैं। अ, फिर उसके बाद में जब सेकेंड मियोसिस आती है, मियोसिस सेकेंड आती है जब, तो वहाँ पे फिर आपकी जो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं वो सेपरेट हो जाते हैं। तो सेपरेट आपको यहाँ पे टी, कैपिटल टी मिल रहा है, सेपरेट आपको यहाँ पे स्मॉल टी मिल रहा है। तो यानी कि स्मॉल टी अलग सेग्रीगेट हो गए हैं और कैपिटल टी अलग सेग्रीगेट हो गया। यानी कि यहाँ पे देखिए एक क्रोमोसोम ये सेग्रीगेट हुआ है, यहाँ क्रोमोसोम सेग्रीगेट हुआ है। इसका मतलब ये है जो क्रोमोसोम कैपिटल टी के साथ था वो अलग हो गया, जो क्रोमोसोम स्मॉल टी के साथ में था वो अलग हो गया, यानी कि गैमीट्स में यहाँ पे हाफ ऑफ क्रोमोसोम जा चुके हैं। सिमिलरली मेंडल ने भी कहा कि कैरेक्टर्स जो हैं अपने गैमीट्स में हाफ हाफ चले जाते हैं।
यानी कि ये डिप्लॉइड होता है और हैप्लॉइड जो है प्योर जो गैमीट्स हैं वो प्योर यहाँ पे कैरेक्टर्स लेके चलते हैं। तो ये भी सिमिलैरिटी इसमें रही कि यहाँ पे मियोसिस के टाइम पे क्रोमोसोम जो हैं, ये क्रोमोसोम जो हैं यहाँ आके सेग्रीगेट हो चुके हैं मियोसिस में, ठीक है। सिमिलरली जैसे मेंडल के यहाँ पे कैरेक्टर्स जो हैं वो सेग्रीगेट हो चुके थे यहाँ पे। अब इसे ये सपोर्ट कर रहे हैं कि मेंडल्स लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो है ये मतलब पोस्ट मेंडेलियन जेनेटिक्स में साइंटिस्ट ने कहा okay Mendel's law of segregation जो है इसे वो अपने एक्सपेरिमेंट से प्रूव करते हैं, ठीक है। अब इनका कहना यह है कि क्रोमोसोम पेयर्स जो हैं दे आर सॉर्टेड इंडिपेंडेंटली। जैसे कि मेंडल फैक्टर कहते हैं कि वो गैमीट्स में जब आप फैक्टर्स को चेक करते हैं तो वो इंडिपेंडेंटली अपनी मर्जी से कैसे भी सॉर्ट आउट हो सकते हैं, कैसे भी असॉर्ट हो सकते हैं। सिमिलरली क्रोमोसोम पेयर्स भी, उसका एग्जाम्पल कैसे देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे मेंडल ने जैसे डाई हाइब्रिड क्रॉस दिया तो वो पॉसिबल नंबर ऑफ यहाँ जो प्रोजेनी हो सकती है या कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं, कैपिटल ए कैपिटल बी के साथ जा सकता है, कैपिटल ए जो है स्मॉल बी के साथ आ सकता है, यहाँ पे स्मॉल ए स्मॉल बी के साथ जा सकता है, स्मॉल ए जो है कैपिटल बी के साथ। तो they are independent to go with any alleles, यानी कि यहाँ पे ये इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो सकते हैं, ठीक है, ये मेंडल ने कहा। तो सिमिलरली यहाँ पे हम क्रोमोसोम्स जब देखते हैं तो क्रोमोसोम यहाँ पे आप देखिए, एक क्रोमोसोम ये है, एक ये रहा, होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया, रेप्लिकेशन हुआ है, तो पॉसिबल नंबर ऑफ यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, तो यहाँ आप देखिए कि कैपिटल ए और कैपिटल बी साथ में यहाँ पे एक साथ आ सकते हैं, ठीक है, सॉरी कैपिटल ए और स्मॉल बी, ये कैपिटल ए इस स्मॉल बी के साथ जा सकता है, ठीक है, और स्मॉल ए जो है कैपिटल बी के साथ जा सकता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि डोमिनेंट कैरेक्टर यानी कि कैपिटल ए जो है डोमिनेंट कैरेक्टर कैपिटल बी के साथ ही जाएगा, ये अपनी मर्जी से असॉर्ट हो सकते हैं, स्मॉल रेसेसिव के साथ भी जा सकते हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पे ये इस तरीके से मियोसिस फर्स्ट में इन्होंने सेग्रीगेट हुए। अब मियोसिस सेकेंड में यहाँ पे जो गेमीट्स बनने वाले हैं तो कैपिटल ए के साथ में आपको स्मॉल बी का कॉम्बिनेशन मिल रहा है, जैसे कि यहाँ पे मिला था, ये कॉम्बिनेशन मिला है।
और स्मॉल ए के साथ में कैपिटल बी का कॉम्बिनेशन मिला है, जैसे यहाँ पे मिला हुआ है। तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। और ये भी हो सकता है कि अगर कैपिटल ए यानी कि डोमिनेंट वाला रेसेसिव के साथ ना जाके डोमिनेंट डोमिनेंट के साथ ही चला जाए, यानी कि this one capital A and capital B, ये डोमिनेंट हैं दोनों और ये दोनों रेसेसिव हैं, तो ये दोनों एक साथ भी हो सकते हैं। तो जो अब गैमीट बनेंगे तो वो कैपिटल ए और कैपिटल बी का बनेगा, जैसे कि यहाँ पे बना था, और यहाँ पे क्या स्मॉल ए स्मॉल बी जो रेसेसिव है उसका बना है। तो सिमिलरली यहाँ पे जैसे मेंडल ने बताया था कि जो फैक्टर्स हैं वो इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो सकते हैं मियोसिस में गैमीट फॉर्मेशन के टाइम पे, वैसे ही क्रोमोसोम्स जो है वो मियोसिस के टाइम पे इंडिपेंडेंटली असॉर्ट करके जा सकते हैं। तो this was the chromosomal theory of inheritance, जिसमें वो ये बता रहे हैं कि किस तरीके से जो क्रोमोसोम्स जिस तरीके से बिहेव कर रहे हैं, जो उनका बिहेवियर है इनहेरिटेंस का, वो जस्ट आपके मेंडेलियन फैक्टर्स के इनहेरिटेंस के जैसा ही है। इसलिए उन्होंने कहा कि chromosomal Theory of inheritance, यानी कि क्रोमोसोम जो हैं वो पेरेंट्स से अपने बच्चों तक ट्रांसफ़र होते हैं। मेंडल ने कहा था कि factors generation to generation transfer होते हैं, ठीक है। उनका कहना था कि फैक्टर्स जो है वो जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र हो रहे हैं, पर बाद में यहाँ पे पोस्ट मेंडेलियन जेनेटिक्स में यहाँ पे साइंटिस्ट ने कहा कि फैक्टर्स के जैसे क्रोमोसोम भी ट्रांसफ़र होते हैं जनरेशन टू जनरेशन। अभी यहाँ उनको जीन और ये सारी चीज़ें अभी क्लियर नहीं थी, ठीक है। तो उन्होंने कंपैरिजन करके किया, तो कंपैरिजन किया, सबसे मेन चीज़ ये कि क्रोमोसोम जो हैं वो स्पेसिफिक लोकस में जीन्स को कैरी कर रहे हैं, ठीक है, एक चीज़ ये क्लियर है। दूसरी चीज़ ये है सबसे मेनली कि ये सेग्रीगेट होते हैं मियोसिस में, जैसे कि मेंडेलियन फैक्टर्स सेग्रीगेट कर जाते हैं, वैसे ही यहाँ पे मियोसिस में ये क्रोमोसोम भी सेग्रीगेट कर रहे हैं। जैसे कैपिटल टी सेग्रीगेट किया है, स्मॉल टी सेग्रीगेट किया है, वैसे ही यहाँ पे आप कैपिटल टी कैरिंग, अ, क्रोमोसोम भी सेग्रीगेट कर रहा है, स्मॉल टी कैरिंग, अ, क्रोमोसोम भी सेग्रीगेट कर रहा है। ओके, उसके बाद में next law of independent assortment, यहाँ पे कह रहे हैं कि हर एक, अ, जो, अ, एलील्स हैं या जो ट्रेट्स हैं, कॉम्बिनेशंस हैं, ये जो हैं इंडिपेंडेंटली असॉर्ट कर सकते हैं। कैपिटल ए के साथ में कैपिटल बी भी जा सकता है और कैपिटल ए के साथ स्मॉल बी भी जा सकता है, वाइस वर्सा आपका इसमें भी हो सकता है। तो सिमिलरली इन्होंने यहाँ पे मियोसिस में दिखाया कि क्रोमोसोम्स जो हैं वो कैसे भी जो है इंडिपेंडेंटली असॉर्ट कर सकते हैं। कैपिटल ए के साथ में स्मॉल बी हो सकता है, जैसे एक कॉम्बिनेशन हमने ये वाला देखा है, और कैपिटल ए के साथ में कैपिटल बी भी हो सकता है। तो यहाँ पे पॉसिबल जो प्रोजेनी आपके जो नंबर ऑफ पॉसिबल जो कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, वही वैसे ही पॉसिबल कॉम्बिनेशन यहाँ क्रोमोसोम्स के साथ में बन सकते हैं। तो इससे इन्होंने कंक्लूजन यही निकाला है, इनकी ऑब्जर्वेशन यही रही है कि क्रोमोसोम्स जो हैं वो उनका बिहेवियर इनहेरिटेंस का मेंडेलियन फैक्टर के जैसे ही है, इसलिए क्रोमोसोम जो हैं वो इनहेरिट करते हैं जनरेशन टू जनरेशन, और जिसका नाम उन्होंने दिया chromosomal Theory of inheritance. ठीक है, एंड ऑल्सो क्योंकि इन दोनों ने साइंटिस्ट ने इसके ऊपर काम किया था तो इस थ्योरी को Sutton and Boveri Theory भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये सिमिलैरिटी के बेसिस पे उन्होंने यहाँ पे इनहेरिटेंस में क्रोमोसोम का नाम लिया है। बट इसके बाद में इस थ्योरी को कंफर्म करने के लिए यहाँ पे अनदर एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया, और वो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया था फ्रूट फ्लाई पे, यानी कि ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर पे। ठीक है, इस पे किया गया था, और किन्होंने किया था? थॉमस हंट मॉर्गन। इन्होंने ड्रोसोफिला की आई कलर्स के बेसिस पे एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए और उन्होंने ये चीज़ कंफर्म की कि क्रोमोसोम के ऊपर जीन्स, यानी कि क्रोमोसोम जो है वो जीन्स को कैरी करते हैं। जो क्रोमोसोम्स हैं they are carrier of genes, यानी कि मेंडल की लैंग्वेज में कहें तो एलिमेंट या फैक्टर, ठीक है, जिसे वो कह रहे हैं जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र हो रहा है, वो एक्चुअली क्रोमोसोम्स के ऊपर हैं, यानी कि क्रोमोसोम्स में प्रेजेंट हैं, यानी कि क्रोमोसोम जीन्स को कैरी कर रहे हैं। इसलिए Sutton and Boveri ने कहा कि जैसे ये जीन इनहेरिट करता है जनरेशन टू जनरेशन, वैसे ही क्रोमोसोम्स भी इनहेरिट करते हैं जनरेशन टू जनरेशन। और ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि थॉमस हंट मॉर्गन ने इसको कंफर्म किया है ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर में स्टडी करने के बाद में, एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के बाद में, क्योंकि क्रोमोसोम और मेंडेलियन फैक्टर इसीलिए इनहेरिट करते हैं जनरेशन टू जनरेशन क्योंकि क्रोमोसोम जीन्स को कैरी करते हैं, इसलिए ये इनहेरिट होगा तो ऑब्वियसली क्रोमोसोम भी इनहेरिट कर रहा है, या वाइस वर्सा आप कह सकते हैं कि क्रोमोसोम इनहेरिट कर रहा है इसलिए जीन्स भी इनहेरिट कर रहे हैं।
Okay, so this was the chromosomal theory of inheritance in very simple words. यहाँ पे आप जस्ट यहाँ पे, अ, chromosomal theory of inheritance में बस आपको ये देखना है कि किस तरीके से मेंडेलियन फैक्टर्स जो हैं वो क्रोमोसोमल बिहेवियर जो है इनहेरिटेंस का और मेंडेलियन फैक्टर्स का जो इनहेरिटेंस बिहेवियर है कैसे सिमिलर रहा। जैसे कि दो मेंडेलियन फैक्टर सेग्रीगेट होते थे मियोसिस के टाइम पे, वैसे ही यहाँ पे क्रोमोसोम्स भी सेग्रीगेट हो रहे हैं। जैसे इंडिपेंडेंटली असॉर्ट होके क्रोमोसोम, अ, के पेयर्स जाते हैं, वैसे ही मेंडेलियन फैक्टर्स भी असॉर्ट होते हैं इंडिपेंडेंटली। तो ये एक, अ, बेसिस रखा गया कि हाँ क्रोमोसोम भी इनहेरिट करते हैं जनरेशन टू जनरेशन, और लास्ट में मॉर्गन ने अपने एक्सपेरिमेंट से उसको कंफर्मेशन दे दिया कि हाँ ये दोनों एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र होते हैं। और क्यों होते हैं? क्योंकि क्रोमोसोम्स जो हैं वो जीन्स को कैरी करके लेके जाते हैं, इसलिए दोनों सिमिलर बिहेवियर ऑफ इनहेरिटेंस जो है वो शो कर रहे हैं। I hope आपको chromosomal theory of inheritance समझ में आया होगा। अगर आपको अभी भी कुछ डाउट्स हैं तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं, I will explain it later.